एलो गाइस विडियो तो आज की वीडियो में मैं रैंक करने जा रहोंगा सारे स्टम्बल क्यास के अभी तक आगए मैप को वर्श से पैस्ट तक तो टोटल इसमें 23 मैप आच चुके हैं गाइस तो स्टार्ट करते हैं हमारे 23rd नमबर से ही लेकिन उसके पहले यह पूरा मेरा ओपीनियन है आपका ओपीनियन अलग हो सकता है इसलिए आपके टॉप फाइब मैप्स कमेंट कर देना याद से कमेंट सेक्षिन में तो ट्वेंटी थर्ड नमबर पर आता है हमारा ओव्यस सा मैप गाईज रॉकेट ट्रंबल इसका नाम यह ना रॉकेट ट्रंबल लिए ऐक तो टीम मैप गाईज मैं समझ चका हूं फॉल लाइस और स्टम्बल गाईज में टीम मैप ज्यादा दिन टिक नहीं सकते भाई एक टाइम बाद इतना खतरनाक बोर मारते ना क्या खेल ने सकते और कोई चीज़ बार बार आप टीम मैप में क्या ही कर लोगे बताओ यार लास्ट मैप मतलब की वर्स्ट मैप तो चलते हैं 20 सेकंड नंबर पे तो 20 सेकंड पे है हमारा स्टमबल सॉकर जो की है अनदर टीम मैप यह मैंने रॉके टंबल के ऊपर से रखा है क्योंकि इसमें आप कुछ तो कर ही सकते हो भाई उसमें तो कुछ भी नहीं करता है इसलिए इसको ट्वेंटी सेकंड पर रखा है मैंने तो 21 पर होट वील्स हसल गाइस तो कुछ लोग शौक हो गोंगे बोलेंगे यह तो अब अभी आया मैं वही तो यह अभी आया और अभी से मुझे बोर माने लगा है यह आता है ना तो दिमाग खराब हो जाता है क्योंकि इसमें ना सिर्फ आदे गेम तक ही आप खिल सकते हैं उसके बाद कार पर डिपेंडेंट है आपके हाथ में कुछ नहीं बस सीता जाते रहो क कुछ ज्यादा करने के लिए है नहीं और मैंने बोला ना जहां पर जादा कुछ करने की ज़रोत नहीं रहती वहां पर मज़ा आना कम होने लग जाता है इसलिए इसको मैं रखाए 21 पर और अभी से ही मुझे बोर माने लगा तो मैं सोच नहीं सकता कि एक है दो महिने बाद इसकी शेकल भी मैं कैसे देखोंगा तो 28 पर है गाइस फ्लोर फ्लेप जो की शायद से स्टंबल गाइस का लॉंगेस्ट मैप हो सकता है इसलिए यह बोरिंग है इतना बोरिंग है एक तो इसमें वही चीज़े दूसरों पर थोड़ा डिपेंडेंट है हमारा गेम क्योंकि यह बहुत इजी हो चुका है रेट बॉक्सेस और उपर से इतना लंबा मैब लासने फिर डिपेंडेंट हो आते हो तो इसलिए मैंने इसको रखा है इतना पीछे तो 19 पर आता है हमारा स्पिन गोरांड जो की हमारा सबसे अर्ली गेम्स में से एक है हमारा स्पिन गोरांड और यह मैंने 19 पर इसलिए रखा है क्योंकि यार बहुत जादा रेपिटेटिव ही है क्योंकि इसमें आपको क्या ही कर लेना है मतलब सीधा जाना है बीच में से और वही एक ही चीज़ हर बार करते करते ना बंदा बूर हो जाता है और यह इतना मुश्किल मैप भी नहीं कि इस इसमें कुछ खास मज़ा है ने मतलब वही सेंज चीज़ है जैसा कि मैं आपको बताया राइट से जाना है फिर हैमर्स करने कुछ नया नहीं है और थोड़ा सा इजी भी है मेरे लिए तो कौलिफाय करना इसलिए मुझे इतना खास पसंद नहीं अब बहुत जादा ही बोर ह सकता हूं मतलब बोरिंग्ट तो यह बहुत चुकिए लेकिन इसको जैल सकते इसके पहले आपको पीछे कर सकती है इसका जो रिस्क है इस से आता गास मजा इसको यहां पर रखा है तो 16 पर है हमारा humble stumble guys और यह थोड़ा early map है मतलब बहुत ज्यादा early map है वैसे सब्सक्राइब का लेकिन इसमें थोड़ा intensity है इसमें थोड़ा मज़ा आता है body लगती है भीड बहुत ज्यादा है जगे बहुत कम है और पहुत ही छोटा राउंडे इसलिए मुझे ना यह ठीक लगता है बाकी early map से यह बहुत चोटा है न तो जल्दी खता हुजाता है ज्यादा बहुत लगता नहीं है आए चालू किया खतम किया खतम करके आगे बढ़ गए तो 15 पर है हमारा टाइल फॉल गाइस और यह थोड़ा ठीक राउंड ने गाइस अब ठीक मैं आने लग गया हम लोग यह ठीक इसलिए क्योंकि इसमें कुछ ही लोग क्वालिफा होते हैं और बीच में जो लड़ाई होती है ना वह बहुत जादा इंट्रेस्टिंग है जो लाद गुसे चलत आइसी हाइट गाइस क्योंकि यह है एक फुल टिप्स और वाला मैप तो यह अरली मैप होने के बाउजूद इतना ज्यादा खेले जाने के बाउजूद भी यह इसलिए इतना उपर है क्योंकि इसमें बहुत टिप्स और ट्रिक्स है तो जिसको आती है लेकिन आगई तो ट्रिक है जो कि इतनी खास है नहीं तो यहां पर बोरिंग हो जाता है इसलिए मैंने इसको पीछे भी रखा है वहना यह बहुत आगे जा सकता था यह मैप तो थर्टीन पर है पेंट स्प्लैश गाइस जो की फिट से एक बहुत ही लंबा मैप है लेकिन इसमें इतने सारे और लास में जो टाइल्स उपर निचे होती है वो तो यार बहुत ही खतरनाक है तो वो वो है इसका पीक गाइस उसके कारण इसको इतना उपर डाला गया है अगर वो नहीं होता तो शाहिए थोड़ा और पीछे होता लेकिन ठीक है तब इसकी रैंकिंग तो 12 पे है हमारा ज सेंट्रिक्स है बस यही है कि एक बार आ गई तो थोड़ा मीडियोकर फिल होने लग जाता है लेकिन तब भी ठीक है यार इतना कोई बुरा है नहीं इसको 12 पे रखा है और इंट्रेस्टिंग मैप भी है गाइस बहुत एक बार नीचे गर गए चेक प्वेंट फेल हो जाते है एक बार भी अगर आप टक्रा गए किसी कार्टे से तो आपकी हार पकी हो जाती है फाइनल में तो इसलिए मैंने इसको इतना आगे रखाया है इसलिए मैंने इसको यहां रखाया है तो यह बहुत ही सही मैं मतलब एक तो ही तो यह सरवाईवल मैप अभी तक शह्याद से मैंने डाला है नहीं तो इससे प्रूइव होजाता है गाईंश कि सरवाईवल मैप हमेशा रेस मैप से उपर ही रहेंगे क्योंकि इसमें अन प्रिक्टिबलीटी पहुत जाती है आपको वही करना है इस डोल मैप में यह दिखू चार्ज भी घत्म लग जाता है तब भी मज़ा है तो इसलिए सर्वाइवल मैप हमेशां इंट्रेस्टिंग रहेंगे रेस मैप से तो हमारा जो लास्त चल रहा है वह लेजर ट्रेजर है यह ठीक है बस लेजर से बाइडमेंड जो की बहुत सही लगता है मुझे कि इसमें काफी टाइम है अगर कोई मुक्य निमारे ना इसमें तो भी मज़ाएगा गाइस बहुत मैप ऐसे हैं जिसमें इमोट पड़ता है तो मज़ा आता है लेकिन इसमें बिना इमोट को मज़ा आता है मतलब फुल कर दिया गया है स्वाण ही नहीं हो रहा था एट पर है गाइस ओवर एंड अंडर तो यह मैंने इतना आगे इसलिए रखा क्योंकि यार यह एक विनिंग मैं पे अगर आपको इसके ट्रिक्स आ अच्छे से तो आपको मज़ा भी आएगा और जल्दी खतम हो जाता है और जो ने पहुत है अच्छा सोचा है कितना पूराना मैप है लेगे पुराना हुने के बावी विल्कुल नया लगता है ऐसा लगता है कि जब भी अपडेट आता है इसमें हलका सा कुछ ना कुछ चेंज हो जाता है तो इसलिए मुझे मज़ा आता है बहुत सहीं मैप यार और से बहुत इंटेंस मैप है और मज़ा भी बहुत आता है लास में जो अनप्रेडिक्टेबिलिटी फिनिश लाइन की उसके कारण इसको एक्स्ट्र पॉइंट्स मिलते हैं तो इसलिए मैप इतना आगे है तो सिक्स्थ पर है हमारा लावा रस जो की एक फाइनल ओनली मैप है इसलिए इतना आगे क्योंकि इसको ज़्यादा वाल लोगों ने खेला नहीं है बहुत ही टफ मैं पर बहुत टफ आगे पहुंचना ही बहुत टफ है जिसके यह ट्रिक यार माइंड मत करना इसे मजाक में चल लए इसलिए भाई तो यहां पर जो फाइनल में सिर्फ आता न नहीं हो तो लेकिन एक बार सीख गए तो मज़ा बहुत आएगा और जीत गए तो और मज़ा आएगा तो आज चुके हमारे टॉप फाइव मैप में गाईस तो फिफ्ट पर आता है हमारा बाट बैच यह हो सकता है बिल्कुल नया है हमने बहुत कम खेला है बागी मैप से र टिक सकते नहीं हो तो बहुत ज्यादा ही डिफिकल्ड मैप है इवन अगेंस बाट इसलिए मैंने इसको इतना उपर रखा है क्योंकि इसमें फुल इंटेंट यह और फुल मज़ा आता है फूर्थ पर है हमारा गाइस लावा लैंड जो की अनादर सरवाइवल मैप है इलिम इलिमिनेशन मैप आने वाले गाइस एक को छोड़के वह आपको सुचना पड़ेगा कौन सा है और इसमें मोट का खत्रा भी बहुत ज्यादा मंट राता है इसलिए आपको फुल भाई स्किल पे खेलना पड़ेगा बहुत सही मैप बनाए है यह स्टमल गाइस अलो ने तो पर आता है हमारा फाइनल रेस मैप गाइस जो की बेस्ट रेस मैप आप बोल सकते हो सूपर स्लाइड जिसकी जो इंटेंसिटी वह आस तक कमनी हुए गाइस आस तक यह बोरिंग नहीं हुआ है क्योंकि इसमें इतनी खतरनाक टिप्स और ट्रिक्स है एक टाइम पर सबसे ज गाइस ने इसको कॉपी कर लिया तो आप सोची सकते हो कि इतना खतरनाक मैप है यह जो कि स्टंबल गाइस ने खुद इन्वेंट किया है इसलिए यह हमारा बेस्ट रेस मैप है और यह आता है थर्ड नंबर पर और सेकेंड पर आता है गाइस अभी कर टाइम पर सबसे ज़ स्ट्रीम होती है का सेबिए इसके इसके जिटना थानी होगा शायद तो इसलिए मैप आता है सेकेंड में और फरस्त मैं कौन सा मैप बचा यह तो आपको मालूँ चली गया होगा तो फरस्त पे आता है गाइस हनी ड्रॉप जो कि मैंने पहुत बार बोला है मेरा फेवरिट मैं पे इसलिए मैंने इसको रखा है नमबर वन पे आपके हिसाब से हो सकता है ब्लोग डैश हो या बॉट बैश हो कुछ भी हो लेकिन मेरे लिए है हनी डॉप गाइस क्योंकि हनी डॉप हमें पहुत अच्छे से आता है और स्टार्टिंग से में से खेल रहा हूं देखता था था खेलना तो मैंने अब चालुगा तब भी मुझे यह पसंद आता था और आज भी पसंद रही तो इसलिए हनी डॉप है नंबर वन पे गाइस तो वीडियो को लाइक कर देना जाने से पहले और कमेंट कर देना अपने टॉप फाइव फैवर कि दे झा कर बाह की ?